सुकून देने वाली ठंडी हवाएं, उसके बाद बारिश। इस सुहाने मौसम के बीच मानसून के सौंदर्य से सरोबार करने वाली मधुर धुनों के साथ श्रोताओं के दिलों में मिठास घोलने वाली पंचतन्त्री बेला वादन की प्रस्तुति की गई। जवाहर कला केंद्र की ओर से गुरुवार को मधुरम के अंतर्गत इस प्रस्तुति का आयोजन किया गया। विख्यात बेला वादक पंडित रविशंकर भट्ट तैलंग ने स्वनिर्मित पंचतन्त्री बेला पर धुन छेड़ी। मानसून आधारित धुनों को सुन श्रोता मंत्रमुग्ध हो गए। ध्रुव पदाचार्य पद्मश्री पंडित लक्ष्मण भट्ट तैलंग ने सुपुत्र एवं शिष्य पंडित रविशंकर भट्ट तैलंग ने स्वरचित राग जन रंजनी के वादन से प्रस्तुति की शुरुआत की। राग कलावती और शिव रंजनी के संयोग से निर्मित यह राग पंडित रविशंकर भट्ट ने बनाई। इसमें सरस्वती और गंगाधर शिव की आराधना के भावों का संयोजन है। जन रंजनी में उन्होंने आलाप, जोड़ और झाला प्रस्तुत किया। विलंबित रूपक और धुत्र तीन साल की रचनाएं पेश की। इसके बाद राग मेघ एक ताल व द्रुत तीन ताल में बंदिश से खूब दाद बटोरी। पंडित रविशंकर ने पद्मश्री पंडित लक्ष्मण भट्ट तैलंग द्वारा रचित बंदिश गरज गरज गरजत धन बजाकर अपने गुरु को समर्पित की और उन्हें याद किया। मिश्र पीलू राग में दादरा की एक लोकप्रिय धुन बरसन लागी सावन बूंदी आजा के वादन के साथ प्रस्तुति का समापन हुआ। खास बात यह रही कि कलाकार ने बीच बीच में अपने सुरीले कंठ के गायन से वादन को और रोचक बनाया। तबले पर दिनेश खींची ने संगत की। यह कार्यक्रम केंद्र की ओर से मानसून की महोत्सव की तरह मनाने के लिए चलाई जा रही श्रृंखला जुलाई झंकार का हिस्सा रहा। गौरतलब है कि हाल ही में जयपुर के ध्रुवपदाचार्य पंडित लक्ष्मण भट्ट तैलंग को पद्मश्री से नवाजा गया था। पंडित लक्ष्मण भट्ट के स्वर्गवास के बाद उनके सुपुत्र और शिष्य पंडित रवि भट्ट तैलंग ने पद्मश्री ग्रहण किया था। पंडित रवि भट्ट ने अपने गुरु की प्रेरणा से वायलिन में पांचवा तार जोड़कर पंचतन्त्री बेला बनाई है।